हेलो नमस्कार मसेजिन गर्तक गलेट्स क्रेक मैं आपकों शौगत करता हूँ जैसे प्रश्न दिया गया है कि दो अंकों वाली एक संख्या के अंकों का योग 11 है यदि अंकों के स्थान आपस में बदल दिये जाते हैं तो संख्या 63 कम हो जाती है सबसे पहले पहला वाला देखेंगे कि एकस प्लस वाई वरावर किता आना चीए 11 आना चीए 11 तो 11 आ रहा है क्या सभी में 11 आएगा देखो क्यों आएगा 11 तो अब दूसरा वाला देखते हैं कि यदि इस्थान बदल देते हैं तो 63 आता है किता बचेगा 13 में से 8 जाएगा बचेगा 5 यहां हो जाएगा 4 यह 45 45 आ रहा है नहीं पहला गया दूसरा देखते हैं बाननवे दिया है बाननवे में यदि यह हो जाता है 29 तो 12 में से 9 जाएगे बचेगा 3 और 9 में से 3 जाएगा बचेगा 6 63 मतला ओप्शन भी इसका सही हो जाएगा इस प्रकार हम आप्शन की शायता से इसको हल कर सकते हैं आगे बिस्तार बिदी की दौरा इसको हल करके बताता हूं मैं आपको जैसे कि सवाल दिया गया है तो अपन क्या करेंगे चलो अपन इसको बिस्तार बिदी से हल करते हैं जैसे कि प्रस्ण कह रहा है कि इनक कि अंक आपस में बदल दिये जाते हैं तो 10X धन Y तो 63 कम हो जाता है बरावर इनके स्थान 10Y प्लस X कर दिया अब पक्छानतर करेंगे तो 10 में से 10X माइनस X और माइनस 10Y प्लस Y बरावर 63 अब 10 में से एक एक जाएगा 9X माइनस 9Y बरावर 63 तो X माइनस Y की वैल्यू कित्ती है आगई 7, 9, 7, 63 कितनी आगई 7 आजाएगी आगई 9 का भाग 63 में दिनेगी 7 आगई X माइनस X प्लस Y की वैल्यू कित्ती है 11 और X माइनस Y की वैल्यू है 7 तो अब जोड़ेंगे तो देखो 2X आएगा यह और यह आजाएगा 18 तो 2 की वैल्यू कित्ती आजाएगी 9 2 की वैल्यू कित्ती आगई 9 X की वैल्यू आगई 9 तो X कमान समीकड़ एक में रख़़ेंगे समीकड़ एक क्या था X प्लस Y वरावर 11 तो X कमान 9 प्लस Y वरावर 11 तो Y वरावर कित्ता आजाएगा 2 वरावर कित्ता आजाएगा 2 और संक्या क्या हो जाएगी 10 X प्लस Y मतलब 10 का गोड़ा होगा 9 में तो 90 हो गया और वाई मतलब 2 मतलब संक्या क्या हो जाएगी 12 इस प्रकार हम ऐसे सवाल को हल कर सकते हैं थैंक्यू